हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel BHARAT ITI JOB में मैं आकाश कुमार देश के सभी युवा को इस चैनल पे मैं स्वागत करता हूं और आपके सामने मतलब प्रत्यक्ष रूप से एकदम सामने खड़ा हूं। आप लोग का कमेंट था कि सर आप बाई फेस आइए, लाइव आइए, हम लोग को डाउट सॉल्व कीजिए कि क्या मैटर चल रहा है, ठीक है, या केंद्र में हो या बिहार सरकार हो, तो आप लोग को मैं पूरा डाउट सॉल्व कर दूंगा। देखिए इतना आप लोग का सवाल था, सवाल तो बहुत था लेकिन इतना इसमें आया है, तो मेनली मेनली मैं जो टॉपिक्स है जो आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट्स है उसको मैं लेकर आया हूँ आप लोग को बताने के लिए कि आप लोग का कौन कौन सवाल है। देखिए आप लोग का सवाल है वैकेंसी कब आएगा, ओके। देन आगे बात करते हैं, दूसरा नंबर सवाल था कि आईटीआई पर कितना पद खाली है। ये बात बहुत बच्चा कमेंट किया कि सर पद कितना खाली है, हमें सब सॉल्व कर दीजिए। और Tiwtter अभियान का क्या हुआ, जो मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी किया था, आप लोगों ने कहा था कि सर आप भी कम्युनिटी पोस्ट कीजिए, तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी किया था। और मैं Tiwtter पे जो है श्री विजेंद्र प्रसाद यादव जी को मैंने ट्वीट भी किया था कि सर वैकेंसी कब तक आने की संभावना है BSPCL में, ओके। तो आप लोग ये सब सवाल है, आप लोग को मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा। और फोर्थ में था क्लास क्यों नहीं ले रहे हैं, और फाइव में मैं रखा हूँ कि बिहार में बाहर आने वाली है ऑल डिपार्टमेंट वैकेंसी आउट 2022 में, ओके। और यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन आप लोग का था श्री ब्रजेश प्रसाद यादव Tiwtter का जवाब क्यों नहीं दिए, ये भी सवाल था आप लोग का। और यहाँ पे यहाँ पे विजेंद्र प्रसाद जी क्या बोले, जवाब क्यों नहीं दिए, ये भी आप लोग का डाउट था, आप लोग को मैं क्लियर कर दूंगा। और यहाँ पे स्टेट में ही नहीं सेंट्रल में भी बहुत भर्ती आने की प्रक्रिया चल रही है, ये भी आप लोग का मैं अपना डाला हूँ आप लोग को बताने के लिए। और ये आप लोग का कन्फ्यूजन था कि सर तैयारी किसका करें, क्योंकि अभी डीआरडीओ का आ गया, आप लोग का जो है कि बहुत बड़ा खुशखबरी है, ऑल ओवर इंडिया का वैकेंसी है और सभी ट्रेड को देखा गया है, या वेल्डर हो, फिटर हो, मशीनिस्ट हो, कारपेंटर हो, या इलेक्ट्रॉनिक्स हो, आईटीएसएम हो, ऑल ओवर इंडिया एलिजिबल है। बीए बीटेक एमसीए किए हैं या और मतलब बीएससी किए है, एग्रीकल्चर से किए, हर डिपार्टमेंट को दिखाया गया, हर मतलब कि वैकेंसी जो है कि 1900 प्लस में वैकेंसी आउट आउट किया गया। तो ओनली फॉर जो वैकेंसी आउट किया है 826 पोस्ट है आप लोग का सिर्फ आईटीआई वाले के लिए। तो मैं उस पर बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा आ, अलग एक तो वीडियो बनाएंगे आप लोग को डीआरडीओ पे, आप लोग को तैयारी कैसे करना है, क्या सिलेबस रहेगा, वो सब चीज़ पे। अभी मैं मेनली बात करूंगा BSPCL पे। तो BSPCL में आप लोग का सवाल था कि सर वैकेंसी कब आने की संभावना है। देखिए वैकेंसी आने की संभावना बहुत जल्दी है, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि देखिए कभी भी नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है कि वैकेंसी आप लोग का आउट कर दिया जाएगा कभी भी, मतलब ये मैं बता नहीं सकता हूं कि कंफर्म डेट की एक महीना या दो महीना हो सकता है, कल परसों कभी भी, क्योंकि रोज़ दिन रोज़ दिन आप लोग का यहाँ पे मीटिंग हो चल रहा है, ठीक है। BSPCL में रोज़ दिन वरिष्ठ जितने भी अधिकारी हैं वो लोग मीटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो वो लोग अपना पैनल पूरा तैयारी कर, कर लिए हैं, ठीक है, क्योंकि दो बार आप लोग का टेंडर जारी भी किया गया और कैंसिल हो चुका है। तो देखिए वैकेंसी आने की संभावना इसलिए बोला, अगर वैकेंसी नहीं आना होता तो पैनल तैयारी नहीं होता, इतना मीटिंग नहीं होता और यहाँ पे वैकेंसी आउट के रिगार्डिंग आप लोग का टेंडरिंग पास भी नहीं होता, ठीक है। तो ये सब सब चीज़ बना हुआ है, बस पारित कर देना है। तो वैकेंसी आएगी, आप लोग तैयारी करते रहिए, डीमोटिवेट नहीं होना है, भूल कर भी डीमोटिवेट हो जाइएगा तो फिर आप लोग तीन साल चार साल पाँच साल बैठना हो जाएगा, मैं बता दूं आप लोगों को, ठीक है। ये यूपीपीसीएल और यूपीआरवीएनएल की तरह नहीं ये है कि हर साल एग्जाम ले लेगा आप लोग का, हर साल वैकेंसी आउट करती है, दो साल तीन साल चार साल पे आप लोग का वैकेंसी आउट करती है, ठीक है। तो इसीलिए मैं बार बार ये बात बोलता हूँ आप लोगों को कि आप लोग डीमोटिवेट नहीं होना है लास्ट मोमेंट में, ठीक है। तो चलिए ये डाउट आप लोग का सॉल्व हो गया। कभी भी ये पब्लिक कर दिया जाएगा, आप लोग का वैकेंसी आउट कर दिया जाएगा। देखिए डीआरडीओ का क्या होता है, डीआरडीओ का भी टेंडर कैंसिल हुआ था, एक बार टेंडर कैंसिल हुआ था तो आप लोग क्या बोले कि सर अब वैकेंसी इसमें भी नहीं आएगा, लेकिन फिर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया ना, नोटिफिकेशन फिर जारी कर दिया गया ना कि तीन सितंबर से आप लोग का फॉर्म एलिजिबल हो, जो भी स्टूडेंट है वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि वैकेंसी नहीं आएगी, ओके। चलिए आप लोग को और भी डिटेल में मैं बताऊंगा कहाँ लेट हो रहा है, किस लेट हो रहा है। आईटीआई पद पर कितना खाली है, आईटीआई पर कितना पद खाली है, ये भी आप लोग का सवाल था। मैं बता दूं कि यहाँ से छब्बीस सौ से सत्ताईस सौ, ठीक है, सत्ताईस सौ पद खाली है ओनली फॉर आईटीआई के लिए, ठीक है। बीए बीटेक और ये सब के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, टाइपिंग के लिए जो नहीं मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, ओनली फॉर आईटीआई के लिए। तो आईटीआई पोस्ट पे इतना है वैकेंट सीट है आप लोग का, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करो, तैयारी नहीं करोगे तो आप लोग फिर आप लोग को दिक्कत हो जाएगी, आप लोग फिर रोओगे कि सर अब, अब, अब मरने का मन कर रहा है, ये है वो है। भाई आप लोग ऐसा कमेंट करते हो मैं खुद रो देता हूँ, ठीक है, मैं थोड़ा दूसरा टाइप में लड़का हूँ। तो आप लोग ऐसा ना सोचे, आप लोग डिमोटिवेट नहीं होइए, आप लोग अपना गोल जो है टारगेट हमेशा रखिए, ठीक है। अब अपना जो जो आप चला रहे थे लोकल ट्रेन, तो एक्सप्रेस गाड़ी की तरह चलाइए, थोड़ा जो होता है ना इंटरसिटी, इंटरसिटी तरह चलाइए। एक्सप्रेस गाड़ी जब आप नोटिफिकेशन जारी कर दिएगा तो राजधानी चला दीजिएगा, मतलब राजधानी करने का मतलब एकदम चलाते रह, पढ़ते रहना है, आठ घंटा दस घंटा बारह घंटा। लेकिन अभी आप लोग इंटरसिटी की तरह जरूर तैयारी कीजिए, ओके, ठीक है। और आप लोग का ये डाउट सोल्व हो गया होगा। देन आगे बात करते हैं, तीसरा नंबर सवाल था आप लोग का, Tiwtter अभियान का क्या हुआ। Tiwtter अभियान का रिस्पॉन्स नहीं मिला है, न ही तेजस्वी यादव जी की ओर से और न ही ऊर्जा मंत्री श्री विजेंद्र प्रसाद यादव जी की ओर से। मैं आप लोग को बता दूं क्योंकि भाई बच्चा ही कम था, बच्चा चार आप लोग को बता दूं कि चालीस पचास साठ इतना ही ट्वीट किए हैं, तो इतना से क्या होने वाला भाई। आप लोग एकता बनाओ और एक दिन और डेट निकालो। से जुड़े हुए हैं सभी भाइयों को, जितने भी वरिष्ठ हैं अधिकारी को टैग किया जाएगा उस दिन, जिस दिन आप लोग का डेट रखिएगा उस दिन बोला जाएगा कि डेट पब्लिक किया जाएगा कि उस दिन आप लोग को करना है, ठीक है। क्योंकि सीधा उंगली से जब घी नहीं निकलता है तो थोड़ा सा टेढ़ा करना पड़ता है, तो आप लोग को करना पड़ेगा अपने हक के लिए, लड़ाई के लिए लड़ना होगा, आप लोग के लिए अपना हक लड़ना होगा। तो ऐसे नहीं लड़ना, ऑफलाइन से नहीं लड़ना, ऑनलाइन के माध्यम से लड़ना होगा, ठीक है। लेकिन बहुत जल्दी वैकेंसी आ जाएगी, नहीं भी लड़िएगा तब पर वैकेंसी आ जाएगी। मैं बताता हूँ आप लोग को अंदर की बात और भी डिटेल में, ठीक है। तो ये आप लोग बहुत कम बच्चा ट्वीट किया, बहुत बच्चा को आया ही नहीं ट्वीट करने। तो मैं बता दूं आप लोग जनरली तौर पे यूट्यूब पर जाके सीख लो यार, ट्वीट करना है तो उसमें कौन बड़ी बात है, ठीक है। किसी को भी टैग करके आप लोग चाहोगे कर सकते हो, ट्वीट कर सकते हो, बोल सकते हो अपना सुझाव कि सर वैकेंसी क्यों नहीं आ रही है, क्यों लेट हो रहा है, ये सब चीज़ आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है। अब मैं सभी बड़े यूट्यूबर को, मैं एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, टेक्निकल से या नॉन टेक्निकल से, सर आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए बिहार के प्रति, बिहार के युवा के प्रति, और क्योंकि ऑल ओवर इंडिया के है, लेकिन मैं बिहार के प्रति ज़्यादा मैं बोलूँगा क्योंकि बिहार में बहुत देरी से वैकेंसी आउट किया जाता है बिजली विभाग में, तो मैं बोलूँगा कि सर आप लोग भी सपोर्ट कीजिए। चलिए, इसका आप लोग को डाउट सॉल्व हो गया होगा कि आप लोग यूनियन बनाइए, यूनियन इज़ स्ट्रॉन्ग बोला ही गया है, तो आप लोग एकता में बल होता है, तो एकता दिखाइएगा तभी कुछ होने वाला है। कम से कम 500, 700, 800, मतलब कि 1000 से प्लस में होना चाहिए आप लोग का, कम से कम लड़का होना चाहिए। आप लोग क्या है कि 40-50, इससे क्या होगा भाई, इससे क्या होगा, ठीक ना। जितना ज़्यादा होगा उससे ज़्यादा अट्रैक्शन होता है कि हाँ इतना बच्चा कमेंट किया, इतना ट्वीट किया, इतना बच्चा कम वो होता है, तो थोड़ा ध्यान देता है, ठीक ना, कोई भी आदमी। चलिए, क्लास क्यों नहीं ले रहे हैं सर, ये आप लोग का कमेंट था, सर क्लास क्यों बंद कर दिए। मैं बता दूँ, थोड़ा हमें फीवर हो गया था तो इसके कारण से मैं, आ, मैं क्लास नहीं ले पाया हूँ आप लोग को। आ, और यहाँ पे आप लोग का मैं बता दूं कि आप लोग जो ट्वीट कर रहे थे, अभियान चल रहा था, उसमें थोड़ा मैं सोचा कि चलो बच्चा सब ट्वीट कर रहा है, उसमें लगा हुआ है, तो थोड़ा सा हम भी आ, मतलब कि हो गए चलो यार करने दो, पहले ये सब कर लो, उसके बाद तो तैयारी होगा ही होगा, ठीक है। तो इसके कारण से मैं आप लोग का क्लास, लेकिन अब होगा, अब रेगुलरली बेसिस आप लोग का क्लास होगा, एक दो क्लास सब चीज़ होगा, जैसे कि आप लोग का चल रहा है, जैसे कि हिंदी का हो गया या कंप्यूटर का हो गया या टेक्निकल का होगा, जो मैं सिलेबस आप लोग का है वो सिलेबस मैं आप लोग को पूरा करके दूंगा, टेंशन नहीं लेना है आप लोग को, ओके। चलिए आगे बात करते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पे कि बिहार में बाहर आने वाली है ऑल डिपार्टमेंट में। मैं बता दूं, एक कम्युनिटी पोस्ट मैंने किया है कल के डेट में कि सभी भी डिपार्टमेंट को, बिहार के जितने भी डिपार्टमेंट है सभी को सूचना दिया गया है, वहाँ पे नोटिफिकेशन जारी करके बोला गया है, भेजा गया है कि आप अपना ब्यौरा निकाल के दीजिए कि कितना पद आप में खाली है, हर डिपार्टमेंट को बोला गया है, ठीक है। तो वहाँ पे आप लोग को ये अच्छी खबर आ रही है कि मतलब कि ये सब पॉजिटिव थिंकिंग की ओर है कि मतलब क्या वैकेंसी आने की संभावना है, तो ठीक है। तो देखिए अभी नया नया सरकार बदली है, ठीक है, रातों रात बदली है। तो ये सब हुआ है। तो देखिए ये लोग अपना सत्ता बनाए रखने के लिए वैकेंसी आउट करेंगे, क्योंकि तेजस्वी जी जो है अभी युवा हैं, युवा के प्रति हमेशा जब आ, हमेशा एक्टिव रहते हैं, ठीक है। किस लिए एक्टिव रहते हैं? क्योंकि ये जब विपक्षी दल में थे, ठीक है, तब भी ये हमेशा बात बोलते थे कि बिहार में रोज़गार की कमी है, रोज़गार की कमी है यहाँ पे, तो हमेशा ये बात बोलते रहते। तो अब तो उनका सरकार आ गया, तो वो लोग खुद अपना प्लानिंग कर रहे हैं कि ठीक है कितना वैकेंसी कहाँ निकालना है। दस लाख वैकेंसी आउट करने की संभावना है, वो इंटरनल सोर्स से पता चला है, ठीक है, कि दस सितंबर को वो हस्ताक्षर करने वाले हैं दस लाख पद पे आ, मतलब कि आउट करने के लिए, ठीक है। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि क्योंकि नया नया सत्ता है, युवक है, और युवा के प्रति हमेशा एक्टिव रहते हैं भाई कि वैकेंसी आउट किया जाए, बिहार को आगे लिया जाए, बिहार को विशेष पैकेज मिले, बिहार को आगे बढ़ाया जाए, ये सब चीज़ आप लोग का वो बोलते रहते हैं, ठीक है। तो इस पर ध्यान देंगे, ऐसा नहीं है क्योंकि राज करना है उनको मार्केट में। जो मैं आप लोग को बता दूँ, 2024 में लोकसभा का चुनाव है, लोकसभा चुनाव है 2024 में, उससे पहले आप लोग को सभी डिपार्टमेंट में वैकेंसी आउट किया जाएगा, या सेंट्रल में हो या बिहार सरकार हो या यूपी सरकार हो, सभी को प्रेशर है, सभी डिपार्टमेंट को बोला जा रहा है कि आप अपना ब्यौरा निकाल के दीजिए। मैं आप लोग को बता दूं, ब्यौरा निकाल को निकालने के बाद किया जा रहा है इसलिए ताकि उसमें देखा जाए कितना पद खाली है। देखिए अभी डाक विभाग हो गया, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री आप लोग का अपकमिंग में है, लेकिन आप लोग का डाक विभाग आने की संभावना अभी आ गया, आने की संभावना है। फिर आपको डीआरडीओ हो गया, आप लोग का यूपीआरवीएनएल आ गया, तो ये सब यूपीपीसीएल अपकमिंग में, एमईएस अपकमिंग में, ये सब चीज़ आने की संभावना आ भी रही है, आस्ते आस्ते सब आ रही है, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करो, नहीं करोगे तो फिर आप लोग को दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि बिहार में बाहर आने वाली है, बिहार में ही नहीं बाहर आने वाली है, पूरा देश में बाहर आने वाली है, क्योंकि मोदी जी भी बोले हैं कि वैकेंसी आउट किया जाएगा आप लोग को दस लाख, वो भी बोले हैं, एक करोड़ बोले थे, दो करोड़ बोलते हैं वो तो, ठीक है। तो ये लोग नेता हैं, लेकिन फिर भी इनका बात का बहुत वैल्यूएबल होता है कि आप वो कुछ बोल रहे हैं तो उनको देखना होता है, क्योंकि उस पर सवाल उठ जाते हैं कि आप बोले थे सर कि दस लाख देंगे, बीस लाख देंगे युवा को हम नौकरी, तो ये सब सवाल में वो लोग फंस जाते हैं, इसीलिए वो उन लोग को निकालना पड़ता है, ठीक है। देन आगे बात करते हैं, श्री विजेंद्र प्रसाद यादव जी ट्वीट का जवाब क्यों नहीं दिए? ये आप लोग का सवाल बहुत था कि ऊर्जा मंत्री जो है विजेंद्र प्रसाद यादव जी वो क्यों नहीं दिए। देखिए मैं आप लोग को बता दूं, पता चल रहा है कि उनका तबीयत थोड़ा ख़राब चल रहा है अभी, अभी वो जैसे कि बुखार उखार हो गया, उनको फीवर उबर आ रहा है, तो उनसे वो थोड़ा ग्रसित है, उसके कारण से आप लोग को वो जवाब भी नहीं दिए, किसी को भी जवाब वो नहीं दे पा रहे हैं, ना ही सचिवालय में आ रहे हैं और ना ही वो ऑफिस में आ रहे हैं, ठीक है, नहीं बैठ रहे हैं अभी वो। तो वो आएंगे तो फिर बातचीत होगा, आप लोग को मैं बता भी दूंगा कि आ गए हैं तो आप लोग को कार्रवाई कुछ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसी आने की संभावना क्या क्या होगा, लेकिन तैयारी करो, वैकेंसी आएगी, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं आएगी। इसीलिए जब आप नहीं दे, थोड़ा तबीयत इनका ख़राब चल रहा है। इन आगे बात करते हैं, सात नंबर आप लोग का क्वेश्चन था, मैं ये क्वेश्चन रखा हूँ कि स्टेट में ही नहीं सेंट्रल में भी बहुत भर्ती आने की प्रक्रिया हो रही है।
देखिए अभी डीआरडीओ आ गया, बहुत सारा वैकेंसी आईटीआई पे नहीं, ऑल ओवर इंडिया के जो भी स्टूडेंट आईटीआई, डिप्लोमा, टेंथ पास, ट्वेल्थ पास है, सभी लोग को देखा गया और सभी लोग को वैकेंसी आउट किया जा रहा है, आस्ते आस्ते करके सबके लिए निकल रहा है। अभी डीआरडीओ आ गया, ठीक है, डीआरडीओ आ गया, आप अभी इसरो आएगा आप लोग का, यूपीपीसीएल आएगा, तो ये सब चीज़ आप लोग को आएगा। तैयारी रहेगा तब ना, तैयारी नहीं रहेगा आप लोग बस हाई करके बस चिल्लाते रह जाओगे, आप लोग नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप लोग को क्या क्या है कि हमेशा आप लोग को अग्रगामी चलना है कि भाई 2024 में लोकसभा का चुनाव है, ये लोग को प्रेशर है, ये लोग वैकेंसी आउट करेंगे, नहीं करेंगे तो वोट नहीं मिलेगा। आप लोग ये बात क्यों नहीं समझ रहे हो, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग तैयारी करो, तैयारी नहीं करोगे तो दिक्कत की सामना करना पड़ेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और यहाँ पे आठ नंबर सवाल था आप लोग का कि सर तैयारी किसका करे, डीआरडीओ का या बीएचपीसीएल का, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस जिसका तैयारी करे या बिहार स्टेट पावर होल्डिंग का कंपनी का तैयारी करे। मैं बता दूं कि दोनों बहुत ही बेहतरीन सर्विस है, भले वो अलग की बात है कि बीएचपीसीएल को बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जानते हैं, लेकिन डीआरडीओ को जो एट में टेंथ में चला गया उसी समय से वो जान जाता है कि डीआरडीओ बहुत बड़ी संस्था है भारत सरकार की, ठीक है, पीएसयू सेक्टर की तरह काम करता है, मतलब ये बहुत बड़ी संस्था है और इस पर बहुत सारे ऑल ओवर इंडिया का जितने भी नेता हैं इन पे ध्यान रहता है। आप लोग का मुख्यमंत्री हो या राज राष्ट्रपति हो या प्रधानमंत्री हो या उपराष्ट्रपति हो, इन सभी लोग का इसरो डीआरडीओ पर बहुत ध्यान रहता है कि ये क्या लॉन्च किए, क्या अगला स्टेप इनका है, ये क्या लॉन्च करने वाले हैं, तो इनको बुलाया जाता है। बहुत बड़ी संस्था है, तो इसको इग्नोर नहीं करना, आप लोग को दोनों को पैरेलल में लेकर चलना है, ध्यान रखिएगा। डीआरडीओ का आप तैयारी कर रहे हैं, अच्छी बात है, तैयारी कीजिए, बहुत बड़ी संस्था है ये, बहुत बड़ा आ, आ, मतलब कि जॉब होने के बाद बहुत बड़ा एगो छाती से होता है ना, छाती उठ जाता है, टाइट से चलिएगा क्या डीआरडीओ में है, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में है, ठीक है, तो एक रुतबा हो जाती है। ऐसा नहीं है कि बीएचपीसीएल में भी रुतबा होता है, ऐसा नहीं है, रहता है इसका भी अपना, लेकिन इसका अलग है, इसका अलग रुतबा होता है। ये पीएसयू सेक्टर है, सब चीज़ अब फैसिलिटीज़ मिलता है, आपका प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर आपका ही नहीं, आपका भविष्य, आपका बेटा का भी भविष्य, सभी का भविष्य, ऑल ऑल ओवर आपका फैमिली का भी पूरा ये मतलब कि ले लेता है अपने अपने पे कि हम इसका पूरा देखभाल करेंगे, ठीक है, हर चीज़ फैसिलिटीज़ मिलता है आप लोग को। तो ऐसा नहीं कि इसको इग्नोर नहीं करना है, डीआरडीओ को भी फॉर्म भरिएगा क्योंकि 826 पोस्ट है, ठीक है, 826 पोस्ट पे निकाला गया है, तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी आउट किया गया है आप लोग के लिए। तो आई होप कि आप लोग को मैं पूरा अच्छी तरह से मैं समझा पाया हूँ कि आप लोग, अच्छा आप लोग कमेंट क्यों नहीं करते हैं, आपको क्या डर लगता है कमेंट करने में, आप लोग डरते क्यों हो? बिहार के हम भी हैं यार, बिहारी के लिए नहीं, देश के प्रति हम कुछ करना चाहते हैं। आप लोग डरते हो और आप लोग सवाल नहीं पूछते हो, बताइए, आप लोग डरो नहीं, ठीक है। जो डर गया सो मर गया, जो किया शर्म उसका फूटा करम, कहावत है, सुना होगा, दादा दादी से सुना होगा। तो शर्म नहीं करना है आप लोग को, जो डाउट है, जो सवाल है, एकदम क्लियरली पूछो, सर क्या चल रहा है, क्या होगा सर, कैसे क्या करें, जो पूछना है आप लोग सवाल अपना पोस्ट करो, कम्युनिटी पोस्ट में आप लोग को लिखो, मैं आप उसको मतलब जवाब दे दूंगा आप लोग को। मैं बाई फेस आकर ऐसे बोर्ड पे आप लोग को मैं अच्छी तरह से डिटेल में आप लोग को मैं बता दूंगा। ओके, तो आप लोग डरा नहीं करो और तैयारी करते रहो, आप लोगों का क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो I hope कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन जॉब अपडेट में जानते हैं आप लोग कि मैं जॉब अपडेट देता हूँ, आप लोग को अच्छी तरह से मैं समझाता हूँ, बताता हूँ, ठीक है। तो आप लोग क्या है कि आप लोग सपोर्ट कीजिए हमें। देखिए मैं आप लोग के लिए क्या क्या कर रहा हूँ, ठीक है। कम से कम मैं देखिए जब बड़ा सब्सक्राइबर यहाँ पे हो दिखने लगेंगे तो हम पे बहुत बच्चे ट्रस्ट भी करने लगेंगे। तो उसके बाद से मिलनी तौर से आप लोग का पढ़ाने का ही काम किया जाएगा, संस्था चलेगा, ठीक है। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए, क्योंकि बिहार के जैसे कि देखिए वैकेंसी नहीं आता है तो किसी को भी गुस्सा आता है, सभी को भी थोड़ा डिमोटिवेट हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि मनीष कश्यप भैया को भी आप लोग ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। उन पे एक दिन डेट रखिए, मनीष कश्यप भैया को अभी आप लोग टैग कीजिए कि भैया वैकेंसी आउट नहीं किया जा रहा, चार साल पाँच साल हो गए बीच बीच में वैकेंसी आउट नहीं किया, तो उनका ज़्यादा सब्सक्राइबर, उनका बात का तो कुछ वैल्यूएबल होता है, ठीक है। तो आप उनका पोस्ट पे जाके आप लोग कमेंट कीजिए, ये भी बहुत आप लोग को हेल्प कर देंगे। अब हाँ, लेकिन ज़्यादा बच्चा होगा तभी, ठीक है। अब एक दो दस बीस बच्चा से कुछ नहीं होने वाला है, उन पे भी आप लोग टैग कीजिएगा, उनको भी कीजिएगा। अगर बोलिएगा तो बहुत ज़्यादा बच्चा होंगे तभी वो कुछ एक्शन भी लेंगे, ठीक है। प्रॉपरली वो वीडियो ही बना देंगे बीच पीसीएल पे, ठीक है, कि बिहार सरकार ऊर्जा विभाग पर क्यों नहीं वैकेंसी निकाल रही है, बिहार के युवा निराश हैं, वो खुदकुशी करना चाहते हैं, ये सब चीज़ आप लोग को वो अच्छी तरह से डिटेल में बता देंगे, ठीक है। तो वो सरकार सुन भी लेगी, उनका बात कुछ अलग है। तो आप लोग क्या है कि सपोर्ट कीजिए, एक दूसरे के पूरक रहिए, आप मेरा कीजिए, हम आपका हैं, तत्पर हैं हमेशा चौबीस घंटा आप लोग के सेवा में, ठीक है। तो I hope कि आप लोग को ये वीडियो पूरा अच्छी तरह से मैं समझा पाया हूँगा। तो जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, आपका दिन शुभ हो।